नमस्कार दोस्तों, पिछले दो साल से आपने देखा होगा भारत और श्रीलंका के बीच में जो कोलंबो पोर्ट पर एक टर्मिनल बनाया जाना था उसको लेकर काफी ज्यादा मतभेद देखने को मिला है। जब श्रीलंका के अंदर पहले कोई दूसरी सरकार थी उस समय यहां पर बताया गया कि जो भारत है वो जापान और श्रीलंका के साथ मिलकर जो ईस्ट कंटेनर टर्मिनल है, अब क्या होता है किसी भी पोर्ट के ऊपर आपको कई सारे टर्मिनल देखने को मिलेंगे, तो उसी प्रकार से पहले हमें ईस्ट कंटेनर टर्मिनल बनाना था, लेकिन उसको दूसरी सरकार आई उसने उसको कैंसिल कर दिया और फाइनली यहां पर अब जाकर डिसाइड किया गया है कि जो वेस्ट कंटेनर टर्मिनल है कोलंबो पोर्ट पर उसको भारत के द्वारा बनाया जाएगा और भारत की तरफ से जो कंपनी इसको बनाएगी वो है अडानी ग्रुप। तो यहां पर मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है, अभी तक पूरी कहानी क्या रही है और यहां पर अडानी ग्रुप को ही क्यों सेलेक्ट किया गया, इसको लेकर भी प्रश्न उठ रहे हैं। तो ओवरऑल पर्सपेक्टिव से मैं आपको पूरी जानकारी यहां पर देने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ डॉट कॉम पर जा सकते हैं। जितनी भी जानकारी है, कोर्सेज हैं, सभी कुछ आपको वहां पर मिल जाएगा। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर अभी हो क्या रहा है। जो लेटेस्ट खबर आई है दोस्तों, यहां पर बताया गया है कि थर्टीएथ ऑफ सितंबर को, अभी जस्ट पांच छह दिन पहले, जो गुजरात हेडक्वार्टर पर अडानी ग्रुप है उन्होंने साइन किया है बीओटी एग्रीमेंट। आपको पता होगा अलग-अलग प्रकार के एग्रीमेंट होते हैं, तो यहां पर बिल्ड ऑपरेट ट्रांसफर, मतलब कि इसको बिल्ड किया जाएगा अडानी और बाकी पार्टीज के द्वारा मिलकर, फिर इसको ऑपरेट किया जाएगा। करीब 35 इयर्स का ये पूरा एग्रीमेंट है और फिर इसको फाइनली ट्रांसफर कर दिया जाएगा श्रीलंका को वापस। तो यहां पर क्या हुआ है कि अडानी ग्रुप के साथ-साथ श्रीलंका के अंदर एक लिस्टेड कंपनी है। लिस्टेड कंपनी का मतलब जैसे हमारे यहां पर सेंसेक्स, निफ्टी या मतलब जो भी स्टॉक एक्सचेंज है वहां पर कंपनी जो लिस्टेड होती है, जैसे कि एलआईसी हो गया, एलआईसी अभी लिस्टेड नहीं है लेकिन रिलायंस लिस्टेड है, तो वैसे ही वहां पर एक लिस्टेड कंपनी है सबसे बड़ी, जॉन कील्स होल्डिंग, उनके द्वारा और साथ ही साथ जो श्रीलंका पोर्ट अथॉरिटी है, तो ये तीन पार्टीज एक साथ मिलकर जो ईस्ट कंटेनर टर्मिनल है उसको बनाएंगे। सॉरी, ईस्ट कंटेनर नहीं, ईस्ट कंटेनर टर्मिनल याद रखिएगा वो पहले होना था लेकिन उसको कैंसिल कर दिया गया और अब जाकर यहां पर जो वेस्ट इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल है इसको बनाया जाएगा। तो ये चीज बहुत अच्छे से ध्यान होना चाहिए कि ईस्ट वाला नहीं, ये वेस्ट कंटेनर टर्मिनल है। और मैं आपको बता दूं कि जो पूरा अगर आप एरिया देखोगे, आप कोलंबो पोर्ट की जो लोकेशन मैं आपको दिखा देता हूं, ये आप देख सकते हो, ये कोलंबो पोर्ट की लोकेशन है। तो यहां पर भारत के लिए सबसे ज्यादा इनफैक्ट जो शिपिंग का सर्व किया जाता है वो इन्हीं पोर्ट्स के द्वारा किया जाता है। तो यहां पर भारत का काफी ज्यादा इंटरेस्ट यहां पर देखने को मिलता है। साथ ही साथ आपको यह भी बताऊं तो इस पूरे एरिया में सबसे ज्यादा अगर हैंडलिंग की जाती है कंटेनर्स वगैरह की तो वो कोलंबो पोर्ट के द्वारा ही किया जाता है। और जैसा कि मैं आपको बता रहा था, ये जो बीओटी एग्रीमेंट हुआ है ये 35 इयर्स का है। अब इसमें खास बात यह है कि जो सबसे बड़ा मेजॉरिटी स्टेक होल्डर होगा वो अडानी ग्रुप होने वाला है। 51% स्टेक अडानी ग्रुप का होगा, बाकी का 34% जॉन कील्स जो कंपनी है और साथ ही साथ जो श्रीलंका की पोर्ट अथॉरिटी है वहां पर 15% उनके पास ये शेयर होगा। इनफैक्ट यहां पर बताया जा रहा है कि 700 मिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, जो कि आप कह सकते हो कि श्रीलंका के अंदर अभी तक का सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है इन port sector. मतलब कि वैसे तो बहुत सारे इन्वेस्टमेंट है, चाइना आपको पता है काफी सारा करता रहता है, लेकिन अगर हम पोर्ट के डेवलपमेंट की बात करें तो आज तक का सबसे बड़ा श्रीलंका के अंदर आपको ये इन्वेस्टमेंट आते हुए देखने को मिलेगा, जिसमें भारत का योगदान होने जा रहा है। और इसकी वजह से बताया जा रहा है कि जो कोलंबो पोर्ट है वो फर्दर उसको ग्लोबल रेपुटेशन मिलने वाली है। अब यहां पर क्वेश्चन आता है कि पहले क्या क्या हुआ है। देखिए, पहले आपको याद होगा कि यहां पर सिरिसेना और रनिल विक्रमासिंघे की सरकार थी। अभी तो क्या है कि राजपक्षा ब्रदर्स की सरकार है, प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर दोनों वही बने हुए हैं। लेकिन मई 2019 में जब सिरिसेना की सरकार थी तो यहां पर ट्रिपार्टाइट एग्रीमेंट किया गया था भारत, जापान और श्रीलंका के बीच में, जिसके तहत ईस्ट कंटेनर टर्मिनल बनाया जाना था सेम वहीं पर कोलंबो पोर्ट टर्मिनल के ऊपर। लेकिन आगे चलकर क्या होता है, इसको कैंसिल कर दिया जाता है। वो कैंसिल का भी मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन एक्चुअली क्या था ना, ये जो ईस्ट कंटेनर टर्मिनल बनाया जाना था वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था दोनों पर्सपेक्टिव से। एक तो आपका इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव हो गया, कमर्शियल पर्सपेक्टिव हो गया, और दूसरा स्ट्रैटेजिक पर्सपेक्टिव से, क्योंकि अगर आप कोलंबो पोर्ट पर देखोगे तो ऑलरेडी चाइना का प्रेजेंस है वहां पर। एक दूसरा टर्मिनल है जिसका नाम है कोलंबो इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल, वहां पर चाइना के पास 85% स्टेक है। तो आप समझ सकते हैं कि ऑलरेडी वहां पर चाइना मौजूद था, इसलिए स्ट्रैटेजिकली भारत का होना वहां पर जरूरी था। तो एक तो ये हो गया। दूसरा यहां पर आप देखिए, अगर हम कोलंबो पोर्ट की बात करें, वहां पर 70% जो शिपमेंट होता है, ट्रांसशिपमेंट, वो भारत के लिए ही होता है। तो भारत के लिए अगर वहां पर होगा तो अगर भारत की कंपनी वहां पर प्रेजेंस होगी तो काफी अच्छे से भारत को फायदा मिल सकता है। लेकिन हुआ क्या आगे चलकर, जैसा कि मैं आपको बताया, राजपक्षा ब्रदर्स की सरकार आ गई और फर्स्ट फरवरी 2021 को श्रीलंका ने यूनिलैटरली इस पर्टिकुलर एग्रीमेंट को रिजेक्ट कर दिया, मतलब इसको खत्म कर दिया। श्रीलंका का कहना था कि देखिए ये जो पूरा इन्वेस्टमेंट है वो हम खुद करेंगे, जो ईस्ट कंटेनर टर्मिनल है उसको हम खुद बनाएंगे। और कारण क्या बताया गया, कारण श्रीलंका ये कह रहा था कि देखिए वहां पर जो वर्कर्स यूनियंस हैं, नेशनलिस्ट नेशनलिस्ट ग्रुप हैं, बुद्धिस्ट मॉन्क्स हैं, वो सभी अपोज कर रहे हैं कि जो हमारा नेशनल एसेट है उसको ना बेचा जाए, फॉरेन के इन्वेस्टमेंट को हम नहीं आने देंगे। लेकिन ये बहुत ही खराब आर्ग्यूमेंट था। अगर आप एक्चुअल में देखोगे, थोड़ा बहुत हाँ बात सही है कि वहां पर विरोध वगैरह हो सकता था, लेकिन ऑलरेडी आप देखो ना चाइना का इतना बड़ा प्रेजेंस है, फिर आप वेस्ट कंटेनर टर्मिनल देने को रेडी थे, लेकिन ये वाला आपने नहीं दिया। और ये इंपॉर्टेंट था स्ट्रेटेजिकली भी। अगर आप देखिए तो ईस्ट कंटेनर टर्मिनल भारत के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट था इन कंपैरिजन टू अब जो भारत बनाएगा वेस्ट कंटेनर टर्मिनल। और इसकी वजह से जो न्यू दिल्ली है, भारत को बहुत बड़ा शौक लगा, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि जो ईस्ट कंटेनर टर्मिनल का एग्रीमेंट हुआ था उसके एक महीने पहले ही हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, external affairs minister S Jaishankar, वो कोलंबो गए थे। वहां पर काफी एक्सटेंसिवली बातचीत हुआ था और फाइनली जाकर भारत, जापान और श्रीलंका के बीच में ये ट्रिपार्टाइट एग्रीमेंट हुआ था। लेकिन श्रीलंका ने बिना कुछ बताए ये जो एग्रीमेंट है उसको कैंसिल कर दिया, जिसकी वजह से एक काफी ज्यादा आप कह सकते हो डिप्लोमेटिक स्ट्रेन आपको देखने को मिलेगा।
अब यहां पर क्या हुआ है, कुछ समय के बाद फरवरी में ये कैंसिल कर दिया नई सरकार ने, इसी साल की बात है, और आगे चलकर एक महीने के बाद मार्च के अंदर वहां की जो कैबिनेट है श्रीलंका की, उन्होंने ये डिसाइड किया कि जो वेस्ट कंटेनर वाला टर्मिनल है उसको हम भारत और जापान की मदद से बनवा सकते हैं। और इसकी वजह से यहां पर देखा गया कि भारत भी इंटरेस्टेड है। भारत ने कहा कि चलो वेस्ट ईस्ट वाला नहीं मिला तो वेस्ट वाला ही हम बना देते हैं, और भारत की तरफ से यहां पर जो अडानी पोर्ट है उसका नॉमिनेशन सामने रखा गया। इनफैक्ट फिफ्टींथ ऑफ मार्च को अडानी ग्रुप ने कंफर्म भी कर दिया। उनके जो चेयरमैन है गौतम अडानी, उन्होंने ट्विटर पर इसके बारे में कंफर्म किया कि वो इसके अंदर इन्वॉल्व हो रहे हैं। और पिछले हफ्ते की बात जैसा मैंने बताया थर्टीएथ ऑफ सितंबर को यहां पर जो अडानी ग्रुप है, जॉन कील्स हैं और जो श्रीलंका की पोर्ट अथॉरिटी है, उनके बीच में एग्रीमेंट हुआ है। हाँ, ये चर्चा चल रही थी कि जापान भी हो सकता है इसके अंदर शामिल हो, लेकिन अभी तक कोई खबर नहीं है कि क्या जापान भी वेस्ट कंटेनर वाले में शामिल होगा। जो ईस्ट वाला था उसमें तो जापान था, लेकिन वो तो कैंसिल हो गया। अब यहां पर एक जो सबसे बड़ा क्वेश्चन निकल कर आता है कि ट्रांसपेरेंसी इसके अंदर नहीं रखी गई है। देखिए यहां पर अडानी ग्रुप को चुना गया है, बात ठीक है, भारत की कंपनी है, कहीं भी कर सकती है काम, लेकिन अडानी ग्रुप को ही भारत की तरफ से कैसे चुना गया? क्या इसका कोई कोई बिडिंग प्रोसेस हुआ था, कुछ ऐसा चीजें हुई थी? ये अभी तक कुछ भी पता नहीं चल पाया है। जब श्रीलंका से इसके बारे में पूछा जाता है, श्रीलंका कहता है कि देखिए भारत सरकार ने उसको नॉमिनी रखा था अडानी ग्रुप को कि अडानी ग्रुप यहां पर बनाएगा, लेकिन जब भारत सरकार से पूछा जाता है तो वो लोग रिजेक्ट करते हैं, कहते हैं कि उनका भारत सरकार का अडानी ग्रुप को नॉमिनेट करने का यहां पर कोई भी रोल नहीं है। तो इसको लेकर चीजें क्लियर नहीं हो पा रही हैं। अब फाइनली क्वेश्चन आता है इसका सिग्निफिकेंस क्या है। जो भी कुछ हुआ है, चलिए ये आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन इसके सिग्निफिकेंस की बात करें, जैसा कि मैं आपसे कह रहा था कि जो इंडियन शिपर्स हैं वो सबसे फर्स्ट कस्टमर है कोलंबो पोर्ट के अंदर, मतलब कि भारत का काफी ज्यादा शिप जो है वो उधर से ही होता है, क्योंकि भारत के पास अगर आप देखो कि इतना डीप सी पोर्ट वहां पर है नहीं। अभी अभी कोशिश चल रही है विंजम पोर्ट वगैरह बनाने की बात हो रही है, वो चल रहा है काम, जब वो हो जाएगा तो हम उसका इस्तेमाल करने लगेंगे, लेकिन अभी के लिए कोलंबो पोर्ट सबसे ज्यादा जो कार्गो है उसको हैंडल करता है। तो अब होगा क्या कि भारत इसका पार्टनर बनने जा रहा है कोलंबो पोर्ट पर, तो जाहिर सी बात है जो श्रीलंका है वो अच्छा रिलेशन अब बिल्ड कर सकता है भारत के साथ। और श्रीलंका को भी अब समझने की जरूरत है कि यहां पर जो ट्रेड रिलेशन है वो भारत के साथ अगर ज्यादा अच्छे से डेवलप करेगा तो उसके लिए भी फायदा होगा। इसके अलावा क्योंकि अडानी ग्रुप इसके अंदर शामिल हो रहा है तो जो कोलंबो पोर्ट की कैपेसिटी है उसको फर्दर बढ़ाया जा सकता है। साथ ही साथ आपको यह भी चीज समझना है कि श्रीलंका के ऊपर जो आरोप लगता है कि चाइना को बहुत ज्यादा बैकिंग दे रहा है, जो अभी प्रेजेंट में राजपक्षा की सरकार है, तो इसको लेकर भी अब यहां पर एक बैलेंस बनाया जा सकेगा। कहते हैं ना जो जियोपॉलिटिकल एक्टर्स हैं जब अलग-अलग मिल जाएंगे, चाइना का भी प्रेजेंस है वहां पर, भारत का भी है, तो जो टेंशन्स वगैरह बढ़ती जाती थी उसमें अब थोड़ी कमी देखने को मिलेगी। तो ये इसका सिग्निफिकेंस है। और इसी को देखते हुए जैसे ही ये डील हुआ उसके एक दो दिन के बाद यहां पर जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं हर्ष श्रृंगला, वो श्रीलंका के विजिट पर चले गए ताकि सारी चीजों को और भी बाकी जो रिलेशन है श्रीलंका के साथ वो बेहतर किया जा सके। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों, I hope कि इसका हर एक पर्सपेक्टिव यहां पर आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो भारत का डीपेस्ट पोर्ट कौन सा है? ध्यान रखिएगा, डीपेस्ट पोर्ट की मैं बात कर रहा हूं। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.